कि नमस्कार कैसे आप आज से हमने सच्ची घटनाओं पर आधारिक कहानियों का सिलसला शुरू किया है जो आपको जगाएगा सचेत करेगा और जिम्मिदार बनाएगा हमारी कोशिश है कि ऐसी सच्ची घटनाओं पर आधारिक कहानी जिसने देश को एक नई सीख दी जग जोड़ा और चेताया भी यह कहानी एशिया के सबसे पुरानी प्राइबेट मेडिकल कॉलेज की है लगभक 138 साल पुरानी मेडिकल कालेज जिसका गौरब मई इतिहास है कोलकाता का आरजी कर मेडिकल कॉलेज जी हम उसे मेडिकल कॉलेज के अंदर की एक हिला देने वाली कहानी की चर्चा कर रहे हैं जिसमें एक ट्रेनी डॉक्टर की मौत के मामले ने पूरे देश को हिला दिया ऐसा नहीं कि अस्पताल के अंदर डॉक्टरों की मौत का मामला कभी कभार घठता हो लेकिन ऐसा पहली बार हुआ कि देश के किसी मेडिकल कॉलेज हास्पीटल में एक डॉक्टर की मौत ने पूरे देश को हिला दिया देशल आरजी कर मेडिकल कॉलेज के थार्ड फ्लोर पर एक कॉन्फरेंस हॉल था उस कॉन्फरेंस हॉल में प्रेणी डॉक्टर रात भर की ड्यूटी के बाद आराम करने गई थी लेकिन सुबह तक वक काम पे नहीं लोटी जब पहली बार कॉन्फरेंस हॉल में कोई सक्स पहुचा तो वहां उस डॉक्टर लड़की की बॉड़ी दिखाई थी उसने दूसरे साथियों को बताया और शाम तक यह मामला जो लग रहा था कि इसे यूही सल्टा दिया जाएगा कॉलेज के डॉक्टरों के बीच ही यह चिंता का विशे बनता चला गया क्योंकि अस्पताल प्रशासन ने इसे आत्म हत्या कह दिया था और जब डॉक्टर के माता-पिता अस्पताल आए तो उन्हें सुसाइड पहली बार कहा गया फिर अननेचुरल डेथ लेकिन जागरूक यूवार डॉक्टरों ने इस मौत को संदिहासपत बताते हुए प्रोटेस्ट करना शुरू किया और इस प्रोटेस्ट ने एशिया के सबसे पुराने मेडिकल कालेज हॉस्पीटल की अंदर चल रहे मानव अंग तसकरी और वेस्ट प्रोड़क के खेल को फोल कर रख दिया आमतर पे यह माना जाता है कि डॉक्टर धर्ती पर भगवान सुरूप होते हैं लेकिन अकसर यह शिकायत होती रहती है कि कई अस्पतालों के अंदर कई मेडिकल कॉलेजों के अंदर मानव अंग तसक करीका खेल चल रहा होता है लेकिन यह चीजें सामने नहीं आ पाती है कि डॉक्टरों के लिए शिकायत होती है कि डॉक्टर महगी दवा लिखते हैं और कई तरह के जाँच जान बूच कर लिखते हैं ताकि सिस्टम में मेडिकल सिस्टम में कमाई हो सके और पूरा मेडिकल सिस्टम पूरा अस्पताल प्रशाशन उस लूट का हिस्सेदार हो सके यह आम तरफे चर्चा होती है इस बात का अंदेशा नहीं था कि कोलकता का सबसे प्राचीनतम मेडिकल कालेज आरजी कर मेडिकल कालेज से ऐसा घिनोना सच सामने आएगा जरसल जिस डॉक्टर की बॉड़ी बरामत की गई शुरुवात में इसे आत्म हत्या फिर अननेचुरल डेथ बताया गया लेकिन इसे ढखने की जितनी कोशिश की जाने लगी यह उतनी जंगल की आग की तरह फैलता चला गया इसका अंदाजा ना कोलकता की कमिशनर को था ना अस्पताल प्रशाशन को अस्पताल के प्रिंसिपल संदीप घोश ने आनन फानन में पूरी इस रिस्पॉंसिबिलिटी लेते हुए इस्तिफा दे दिया तो उन्हें लगा कि मामला ठंडे बस्ते में चला जाएगा लेकिन प्रोटेस्ट अब संदीप घोश के खिलाप ही चला गया था क्योंकि संदे के घेरे में संदीप घोश आ रहे थे दरजल जिस लड़की की मौत आठ अगस्त दो हजार चौबिस की रात को हुई बताया जा रहा है कि आठ अगस्त को देर रात वो कांफरेंस हौल में आराम करने गई सुवाच छे वजे पाया गया कि जमीन पर उसकी बॉड़ी पड़ी हुई है और वो ऐसी स्थिती में है कि उसे शुरुवाती में देख लगा कि वो बॉड़ी मृत है लेकिन इस छे वजे बॉड़ी मिलने के दो घंटे के बाद कालेज के प्रिंस्पल की इंटरी होती है और परियन को बताने में लंबा समय लगता है उन्हीं गुमराह किया जाता है कि उनकी बेटी ने आत्म हत्या कर ली उसके वाद इससे अननेचुरल डेथ बताया जाता है कूले उसके तूटे हुए हैं पूरे अंग छत भी छत हैं फिर भी कोलकता पुलिस इसे छुपाने की कोशिश कर रही थे रहस यहीं से गहराता चला गया यह प्रोटेस्ट देश ब्यापी होता चला गया कोलकता से लेकर पूरे देश के डॉक्टर हर्टाल पर चले गए दे और मौत इस देश में कोई ऐसी घटना नहीं थी जिससे पूरा देश हिल जाए लेकिन 2011 में निर्भया कांड के बाद देश पहली बार इस कदर उद्वेलित हुआ और राजनीती से उपर उठ करके डॉक्टर बेटी को इंसाफ दिलाने की मांग होने लगी तो रहस से और गहराता चला गया दरसल पश्चिम मंगाल की मुख्य मंतरी ममता बेनर जी राजी की ग्रिह मंतरी और राजी के स्वास्त मंतरी दोनों थी दोनों और इन तीनों जम्यदारी के बाद ऐसा लगने लगा कि ममता बेनर जी कहीं न कहीं इस पूरे मामली को छुपाना चाह रही है उनके उपर जब दवाब हुआ तो वो शहर के अंदर खोधी प्रोटेस्ट करने लगी तो सवाल उठा कि ममता किसके खिलाब प्रोटेस्ट कर रही है वो तो खुद स्वास्त मंत्री है वो तो खुद ग्री मंत्री है वो स्वेंग मुख्य मंत्री है तो इस पूरे मामले को घंता से जाच होनी चाही थी चार दिन बाद उन्होंने कहा कि वो अपराधी को फांसी के तक्ते पर 24 घंटे के अंदर लटका देंगी यह सब इमुस्तल बातें थी, यह देश जानता है कि किसी मामले को अदालत में चलते चलते सालों लग जाते हैं 24 घंटे में किसी की फांसी नहीं होती, लेकिन ममता ने यह सब वाह-वाही लूटने की कोशिश के इस पूरे खेल में देश ने देखा कि कैसे ममता वेनर्जिस पूरे मामले को गुम रह कर रही है कुलकता पॉलिस के कमिस्टनर अक्सर संदेख के घेरे में आते रहे लेकिन मेडिकल कालेज का प्रिंस्पल पब्लिकलि संदेख के घेरे में हो ऐसा नहीं होता आमतीब users के प्रिंसिपल अस्पताल के सुप्रेटेन्डंट का सच्च सिर्फ डॉक्टर जानते हैं और पूरा अमामला कभी बाहर नहीं आ पाता। लेकिन लगवक 138 साल पुराने इस अस्पताल को अब सरकारी अस्पताल का दर्जा आजादी के बार मिल चुका हुआ था। अब इस कालेश को बंगाल के स्वास्त बंत्राले के अंदर ले लिया गया था। ऐसे में बंगाल सरकार संदेह के घेरे में आने लगे। तो कई टेलिवीजन चैनलों पर अब उसी अस्पताल में असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट के रूप में काम करने वाले डॉक्टर्स भी सामने आने लगे और उन्होंने ऐसा सच बताना शुरू कर दिया कि पुरी रूप काप गई। इसी अस्पताल में कभी काम करने वाले अक्तर अली जो पुर्व असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट थे उन्होंने वो सच बताया अलग-अलग चैनलों पर आस्तक्सिल के अलग-अलग चैनलों पर जाकर इस अस्पताल में मानव अंग तसकरी का भी धंधा चलने का आरोप लगता रहा है उन्होंने जो बात करी वो चौकाने वाली थी उन्होंने कहा कि संदीब घोष बाउंसर रखता था और यही संदीब घोष छात्रों को फेल करने के बाद अपने गिरों के कुछ छात्रों से कहता था कि उसे पास होना है तो उसे इतने पैसे देने हो यह सब सच अब student doctor भी कहने शुरू कर दिये, इस हस्पिताल में संदीप खोश का प्रकोप किस कदर था, वो bouncer लेकर चलता था, और यह भी सामने आया, इसी अक्तर अली ने यह कहा, कि जिस संजेराय को accused बनाया गया, यह कहा गया कि कोलकता पुलिस में volunteer है, दरसल खेल यहां से शुरू कि जब pressure परने लगा कि यह मामला आत्म हत्या का नहीं है, unnatural death भी नहीं है, तो फिर इस पूरे मामले में एक किरदार पेश किया गया, कुलकता पुलिस का एक volunteer संजेराय को, संजेराय इसी अस्पताल में पुलिस volunteer के रूप में काम करता था, और अक्तर अली जो इसी अस्पता का चेहरा देखा, तो मुझे याद आया, ये वक्त विवक्त ये प्रिंस्पल के साथ रहा करता था, मतलब संदीब खोस का बाउंसर भी था ये, इसने पूरे रहस्य को और गहरा दिया, और ये दिखाना शुरू किया कि देश भर में जो डॉक्टर प्रोटेस्ट कर रहे थ देश भर में जो डॉक्टर की सुरक्षा के लिए जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, देश भर में जो डॉक्टर के अंदर ये आक्रोश था, कि डॉक्टर की सुरक्षा होनी चाहिए, दरसर इस महिला डॉक्टर की हत्या किसी मरीज ने नहीं कि, किसी गुंडे ने नहीं कि, हत् और यह संदिक्द है बताया ग्या कि सन्जीब घोस जो संजराय जो असपीताल में आया वह शुरुआत में इंट्री सीसीटीज़े में दिखाया ग्या कि सीसीटीज़े से जो पुलिस बारस हजार रुपे की सैलरी पर पुलकता पुलिस में वलिंटियर के रूप में काम करता था और उसे अद्रिक्त पैसे अस्पताल से मिलते थे वो संदीब भोश देता था और उसे फसाने के लिए एक फ्रेमवर्क तयार किया गया कि CCTV कैमरे में वो अस्पताल में आता दिखाई दे रहा है वो कॉंफरेंस हौल के तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है और जब वो लोटता है कुछ देर बाद तो उसके पास जो पहले से जो हेड़फोन थे वो नहीं थे दरसल यही खेल है और अब यह माना जा रहा है कि उसका जो हेड़फोन उसके पास नहीं थे वो उस हेड़फोन को यह दिखाया गया कि वो स्पॉट पे है और उसी हेड़फोन के सारे संजराई को गिरफतार कर लिया गया अब सच यह सामने आने लगा कि अकेला संजराई ना तो उस लड़की का रेप किया और नहीं अकेले वो मार सकता था जिस जंग से विबस कंडिशन में बॉड़ी थी इससे लगता है लड़की की हत्या में कई लोगों की भुमिका है इस संदेह ने रहस्य को और गहरा दिया और तब शिकंजे में मेडिकल कॉलेज का प्रिंसपल संदीप घोश आ गया संदीप घोश को तब तक पोलकताप में ममताब एनरजी की सरकार में वहाँ उस अस्पताल आरजीकर हॉस्पिटल से निकाल करके उसे और बहतर अस्पताल में भेज दिया था ये ममताब एनरजी को पर संदेह और बढ़ाने लगा ये संदेह ममताब एनरजी पर इसलिए बढ़ाने लगा क्योंकि आखिर ऐसे अपराधी प्रविर्ती के डॉक्टर के परती इतनी महरबानी ममता सरकार की क्यों थी जब पूरा कोलकता ही नहीं, पूरा बंगाल ही नहीं, पूरा देश इस पूरे मामले को लेकर आंदोलित था सच यहां दिखने लगा कि इस देश के इतिहास में किसी रेव और मडर को लेकर के पूरा देश आंदोलित इससे पहले सिर्फ निर्भया कांड में दिल्ली में हुआ था कोलकता के लिए ये पहला अनुभव था, देश के लिए ये दूसरा अनुभव था ममताब इनरजी पहली बात परिशान नजर आई तो सड़क पर प्रोटेस्ट करने लगी इस बीच किसी ने मामला हाई कोट में डाल दिया और कोलकता हाई कोट ने इस पर संग्यान लेते हुए इस पूरे मामले को CVI को सौप दिया और निगरा ने खुद करनी शुरू कर दी कमाल की बात ये है इस पूरे मामले में जब संदीब घोश को डीटेन किया गया जब संदीब घोश से लगातार पूश ताच की जाने लगी तो रहस से और गहरा गया तो फिर इसी कालेज के कई स्टूडेंट के बयान दर्ज किया राये गए और विशे सुरूप से अक्तर अली जो पुर्व असिस्टेंट सो प्रेटेंडेंट था उसने उस सच को सामने रख दिया कि 2022 में भी इस कालेज में जो अठारा सो अरसट का ये कालेज है उस कलेज में हंगर स्ट्राइक हुआ था मानव अंग तसकरी का मामला सामने आया था और बेस्ट प्रोड़क्ट जो आप अक्सर देखते हैं कि अस्पताल में मरीजों के लिए जो इस्तमाल होते हैं उसमें कई ऐसे प्रोड़क्ट होते हैं जो इस्तमाल नहीं होते हैं उसे फिर से दवा दुकानों पर भेजा जाता है प्राइवेट दुकानों पर और फिर जो सरकार के खर्च पे जो दवा आती हैं जो मेडिकल एकुप्मेंट डाते हैं वो प्राइवेट अस्पतालों को बे आरजी कर मेडिकल कॉलेज पर एक ऐसा बदनुमा दाग लगा दिया है जो सवाल करता है आखिर ऐसा क्यूं हुआ कि आरजी कर मेडिकल कॉलेज अस्पटाल का ये प्रिंसिपल इतना वड़ा हबस, इतना हबस का सिकार हो चुका हुआ था कि फूरा मामला नैतिकता, मानबता औ धर्ती पर भगवान के रूप में माने जाने वाले मेडिकल पेशे को कलंकित करने वाला था, मानब अंगों की तसकरी क्या सचमुच इसस्ताल में होता है, क्या बेस्ट प्रोड़क्ट क्यों को लेकर के एक माफिया गीरी का काम क्या सचमुच इस मामले में होता है, ये मामल एक नीजी सचीव अपना रखता था असरफ खान जो इसका नीजी सचीव साथ संदीब घोश के लिए काम करता था और जिस संजेराय को क्यों जो बनाया गया है उस संजेराय भी संदीब घोश के लिए काम करता था तो चोतरफा संदीब घोश गिर गया लेकिन अब महत्पून सवाल ये कि संदीब घोश को ममता बेनर्जी क्यों बचाना चाहती थी तो पूरी तरह से ये पूरा मामला ममता बेनर्जी तक आता है तब ये लगता है कि जब करोडों की कमाई इस मेडिकल माफियाओं के द्वारा होती है मेडिकल कालेज अस्पतालों की होती है तो वो सक्ता और सिस्टम तक कैसे पहुंसता है जिस पेशे को लेकर इतना सम्मान आपकी नजर में होता है उस पेशे के पीशे का सच क्या है कमाल की बात यह भी है कि ये पूरा मामला जब कोलकाता हाई कोर्ट में चल रहा था तो फिर इस मामले को बरी चालाकी से सुप्रीम कोट लाया गया। सुप्रीम कोट में देश के सबसे प्रभावशाली वकील कपिल सिद्बल इसी ममताव एनरजी सरकार की वकालत करने लगे और पूरा पासा पॉलटने से लगे। इस पूरे मामले में जब इस बात की जांच होनी चाही थी, सेंट्रलाइज करके क्या अखिर इस कालेज में क्या सचमुच माना बंगों की तसकरी हो रही है, क्या बेस्ट प्रोडक्ट का धंधा चल रहा है, क्या मेडिकल कालेज के जूनियर डॉक्टरों को पढ़ाई कर रहे यह डॉक्टरों का भै समाज से नहीं है, यह मेडिकल माफिाओं से है, बड़े बड़े कॉलेजों से है, जिसका संपर्ग सीथा सक्ता के प्रतिस्थानों से है, ऐसे में यह सच्ची घटना आपको और हमें जगाता है, हमें सचीत करता है, जबेदार बनाता है क्या उन्हें अपनी ही अंदर पक रहे, पल रहे इन मेडिकल माफियाओं से, जिस संदीब खोश का सच भयावा सच अब देश को चौका रहा है, CBI इसे परदद परद जाच कर रही है और माना जा रहा है कि इस अस्पताल में पिछले दस सालों में जो इस तरह की वारदाते हुई ह कई बात डॉक्टर, जूनियर डॉक्टर छलांग लगा कर आत्म हत्या किया, सुसाइट कमरे के अंदर किये गए और उन तमाम चीजों को रफा दफा कर दिया गया, इस कॉलेज में इस से पहले कई सारी ऐसी घटनाएं हो चुकी हुई है, देश के कई मेडिकल कॉलेज पतालों में जूनियर डॉक्टरों ने इस तरह की हत्त, की रहस्त में ही मौत हुई है, जिसे आत्म हत्या करार दिया गया, ये मामला भी रास्ट्री अस्तर पर नहीं आता, तो आज उस डॉक्टर लड़की की मौत वो हत्या को आत्म हत्या करार दिया जागा, लेकिन देश जगा और ये सच धीरे-धीरे सामने आने लगा, शुरुवात में लोगों को डराने की कोशिश की गई, कलकता के इस मामले पर बोलने की हिम्मत देश नेस्टनल मीडिया के प्रभावशाली यूटूबर्स तक को नहीं हुई, लेकिन जब राष्ट व्यापी आंदुलन बन तो खौफ, सत्ता और संस्थानों को हने लगा, और फिर ये मामला सुप्री मदालत तक पहुंचा, सुप्री मदालत में सरकार के लिए प्रभावशाली वकील आए, माना जाने लगा किस पूरे मामले को दवा दिया जाएगा, लेकिन आम इस पूरे मामले को जब आम जनता अपने हाथ में ले लिया, तो फिर इसे दवाने की जुर्रत किसी की रह नहीं गई, इसलिए ऐसी घटनाएं, जो कई बार जिसे हम इगनोर करते हैं, ऐसे किस से, जिसे हम कहानी समझ कर टाल देते हैं, ऐसी सच्ची घटना हमें जगाता है, हमें सचेद करता है, उससे मिदा बनाता है, उमीद करें, ये कहानी, ये सच्ची घटना, ये सच्ची कहानी आपको सचेद किया होगा, आपको जगाएगा और हम सब को जिम्मिदार बनाएगा, ये कहानी आपके ओंपर कितना प्रभाव डाली, पॉमेंट्स पर जरूर बताईएगा, बहुत बहुत धन्यव